हमारी सेव की चटनी बन के तयार है फ्रेंट्स और यह देखिए कितनी बढ़िया बनी है और इसका टेक्स्चर से आप अंदाजा लगा सकते कि कितना टेश्टी होगा यह सेव की चटनी है है तो सेव की चटनी के लिए फ्रेंट्स हमने तीन सेव लिया यह वेट में लगवाग डेर सो दो सो गराम के असपास है और यह मीडियम साइज का सेव हमने लिया है ज्यादा बढ़ा नहीं छोटा तो हम सेव को अच्छी तरव पहले धुल लिया है उसके बाद इसे हम छील लेगे ंच्छे से तो सेव को छीलने के बाद हम प्रिंट्स है अब इसे इसकी दोटुपरे काट कि इसे पतले-पतले सेव में काटेंगे तो धीत कि देखिये, हूंहे भी उसला से काटा आप इसे इस परकार से कटा है और इसकी सारे बीज को निकाल दिया है, तो आप भी इसी तरीके से सारे सेप को इस परकार से कट करके इसके बीच वाले भाग को निकाल लें, उसके बाद यह देखिए, फाइनली हमने सारे बीच को निकाल दिया है, और कुछ इस परकार से हमने टेक्च्चर इसका रखा है, आप चाहे तो किसी भी स लेकिन जढ़ा पतला रखें था कि एपसी पखें था थे तो अफ़ने से चरह ना काटा है अब तो लंबे लंभे सेप में वी काट कर शकेक है और पतले सेमें थाकि अच्छे से पखঽें तो सारे सेपने से परकार से कट कर लिया है तो यह देखे कितना बड़िया है हमारा यह सेफ जो कटके तयार हुआ है तो अब हम चलते हैं फ्रेंट्स नेक्स्ट परसेस पर तो नेक्स्ट परस्ट के लिए हमने एक फ्राइपेन लेंगे फ्रेंट्स और उसमें थोरी सी तेल डालेंगे लगवर देश चमच के असपस ते यह जो सेव का लोगा कलर्ण चेंज है फ्रेंट्स तो काटने के बाद ज्यादा दिर आप न रखें नहीं तो और ज्यादा इसका कलर चेंज हो जाता है तुरंद काटके इसे तुरंद बना लें तो यह देखे हमने इसे तेल में डाल के यहां पर हमने रिफाइंड तेल का इस्तमाल किया है आप चाहे तो सरसो तेल का वे इस्तमाल कर सकते हैं तो इसे मिलाने के बाद हम इसे ढखके इसे लगबग आठ से 10 मिर तक मेडियम टू हाइ फिलेम पर पकाएंगे इसे ताकि अच्छे से सॉप्ट हो सके और फिर से हमने एक बार इसे कवर करके पकाया है तो अब हम देखेंगे कि इसे कितना सॉप्ट हुआ है और आप इसे चलाते रहेंगे बीच बीच में और हलका इसे प्रेस करते रहेंगे ताकि ये जो अच्छे से मैंस हो जाए तो इसके बाद हमने तो इसी नमक डाला है ममक हमने आरदी चमच का असपास ताकि ये और अच्छे से गल जाए तो ये देखिए कितना बढ़िया से हमारा ये से गल्दा है तो नमक डालने के बाद इसे कवर करके जरूर रखें लगबग चार से पांच मिनट तो चार से पांच मिनट अखने के बाद हम कुछ इस प्रकार से यह देखिए कितना बढ़ी है इसका कलर भी आ गया गया गॉल्डन ब्राउन हो गया है तो अब हम यहाँ पर चीनी एड कर ल वजने देखिए कि दम चानें के बाद आप आप यह खुद भखुद मेल्ट होकर अच्छे सी यह प्रिखल जाएगा तो यह कि कि यह तन दні अच्छे से पिखल रहा है छिनी तो इसपर करसा दाके दाल्सी चलाते रहेंगे क्वडूर्मन तो इस चलाने से क्षक यह जब अ पड़ जमना तो इसलिए निम्ब का परियों करते हैं निम्ब का परियों करने से बहुत हद्त कम होजाता है चीनी जमना तो इसी तरीके से निम्ब डावाद देखिए इसका जो कलर हो गया है तो और आप हम जो यहां पर लाल मिर्च पाउडर इस्तिमाल करेंगे क्योंकि यह जो सेव की चट्नी है खटी मिठी तीकी बहुत ही बढ़िया यह बनके तयार होती है तो यह देखिए लाल मिर्च पाउडर आप तीखा अपने हिसाब से डाले तो हल्किया सा तीखा ज्यादा ही डाले तो मजा आएगा यह चट्नी खाने में तो यह देखिए कितना बढ़िया इसका टेक्ट्चर भी हो गया है तो अब हम यहां पर थोरी सिसमें पानी एड़ कर लेंगे ताकि यह जो है इसका थिकनेस थोड़ा सा पतला हो जाए तो यह देखिए कितना बढ़ि सेते सरछ खटी यह जो है सेव कि खटी मीठी और तीखी चटनी बनके त्यार है तो आप टेक्ट्चर देख सकते हैं तो अब हम में इसकी प्लेटीं कर लेते हैं एक्ंद मेटा मीठा तीखा चटनी बन के तेयार है और आप इसकी ठीकनेस का अंदाजा लगाएं देखके कि यह कितनी गाढ़ी है कि बिल्कुल चटनी वाली जो टेक्चर होती है न तो अब भी इस रेसिपिक अपने घर पे एक बड़ ट्राय जरूर करें फ्रेंच तब तक के लिए अगर यह रेसिपि आपको अच्छी लगी हो तुमारे वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें टेक्वे लाइक न को दवाना ना भूले ताकि शित अगर रेसिपि आप पागवे विल्क्ति रहे ताकि लिए जय जय वारत